नए आदमी होग, नई उमर है, नई उमंग है, नए जोर से कुछ बताओगे कि क्या देश की राजनीत के बारे में आप सुछते हो? आदे तो हम लोग में से मर भी गए, फिर भी अभी तक कुछ इसके बारे में भी सरकार कुछ कर रही नहीं है, इतने सारे लड़के हैं अभी भी, पस्पिड़ा जो आरुग्य की सेवा है, उसमें तो करना चीह न कुछ तो, तो क्या इवाओ में किस पार्टी का जोर लग रहा इसबा, इसमान मनसे का थोड़ा लग रहा है, जो, मनसे का तक कुछ है, नहीं, लेकिन क्या अभी, जो है आप अहले, वो माहिम से वो राश्टाकरी के बेटे जीत पाएंगे, नहीं, जीत नहीं तो है पाएंगे, लेकिन जो, सरकार अभी तो लग रहा है, शिंधे की है, लेकिन जो, एक्चुल में, जो चाहिए, वो देना चाहिए, युवाओ के लिए, इससे अच्छा तो कुछ रोजगार दे देते हैं, घर बेटे, तो भी जलता है, जिस वोट मिलेगा कि पैसा देने से मिलेगा, पैसे से चल रहे हैं सब, देखते हैं अभी क्या होता है, निवर्नुक के बारे में जानना चाहिए, जहां जिस एरिया में जो भी चल रहा है, वो जो अबन्दा आचाहिए, यह पूरा मुंबई में जो भीड आ चुकी है, तो उसके बारे में किसी पास सोलुशन भी नहीं है, हाजारोत आदाद में लोग आते हैं यहां पे, तो जा क्या है, क्योंकि आपने पास जो जगा है, बहुत कम है, वो जगे में ज्यादा से ज्यादा भीड आ चुके, वो क्या कर पाएंगे, लेकिन मुंबई किसी के लिए काम देती है, पैसा देती है, इसलिए सब लोग यहां पे आते हैं, सब देश का, सब लोगों का, हार कर लिए, महराटी में कहावत है, वाडी, तांडा, हर जगे से मुंबई में है, सब मुंबई, सब को खाना देती है, लेकिन यहां पे जो सुविदाय है, वो इसलिके वज़े से कम होती है, बाकि पॉलिटिक्स क्या करेंगे, बहतरीन पॉलिटिक्स है, आप देखिएगा, कुलाबा जाके, पूरा क्लीन है, हर कोई बोलेंगा, मुंबई बहुत बढ़िया है, बहतरीने, अब धारावी में जाईएगा, तो ऐसे बोलेंगे, कि सालों साल से कभी उसको क्लीन नहीं किया है, तो थैंक्यू, रेली थैंक्यू, और कुछ चाहिए, बात आपकी बिलकु में धूल आती है, अगर अमीरों के हिलाके में गरीब चलने लगे, तो उनके घरों में या ट्रैफिक चलने लगे, तो धूल आती है, और गरीब आदमी जो है, वो किसी तरह जीवन बसर कर ले, बहराल आपने ये सही कहा कि मुंबई रोजगार सबको देती है, मेरा ये मानन में इस चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा आपको क्या दिखाई देता है, और क्या लगता है, किसकी सरकार बनने के करीब है, तो यही है, कि घा साप पानी चाहिए, सबको बिजली चाहिए, बहतरीन मुंबई में घर चाहिए, आम आत्मे को घर चाहिए, ये सबसे कि वोट क्यों लिया जाता है वो चार दिवारी में वोट क्यों लिया जाता है वोंख कि वोats लुब नहीं बता रहा हूं क्योंकि जब मैंपता हूंगा तो मैं बोल सकता हूं कि मेरा वोट उधर चाने का India तो मिलते हैं कि हम तो हैं इधर के लेकी हमको लगता है सरकार बनेगी उधर की दो मैं एक्शली नहीं बहुल पाऊंगा मैं अपको बात किया जितनी भी किया आपका बहुत शुक्री किया तो मुंबाइ लोकल में आज मैंने सफर जो किया वो भीड बाड़ा वाला नहीं तो मेरा मन बड़ा घाबर आता है इस्टेशन पर चड़ो और दीड देखो और आओ लेकिन खुले में आज लोगों से बीड कम है बीड कम मैं लग रहा है कि वाली गोजे से हाँ सब गाउं जा रहे हैं इसके लिए अधर यह वाधर आज तो हम जब ट्रेन में चले तक सब यूपी माने मराठी कम मिले गहर मराठी जादा और मुंबई में वैसे बहुत हैं भी यह बहुत हैं पुब्लिक तो इलेक्ष्टन का क्या चल रहा है इस जानने तो हम आएं यही तो हम घुमते रहेते हैं जानने के आपको यही जानने के लिए लोगों से इधर उदर बटकते रहे बटकने के जरूर नहीं है इस बटकते का मतलब जाते रहे जगा जगा आपका तो कामी यह दो लोग जानकारी देते तो फिर हम कुछ मूड बनाते हैं कि अच्छा यह क्या लग रहा है खिचडी सरकार चल रही है कंफर्म नहीं है अच्छा नहीं कि एक ही साइड है पब्लिक का मूड इदर उदर भटक रहा है क्योंकि भी पाटिया सब एक से दूसरे में होते हैं पब्लिक सोचता है इनके साथ जाओं कि उनके साथ जाओं और वो किस के साथ चले जाए दा नहीं प्लूसर के किसको दो कुछ भरोसा ने कौन किदर जाएगा पब्लिक का भरोसा ही उड़ गया भी राजनीत पार्टी वालों से भरोसा उड़ गया कि आज हम इनको देता हो कले दुसरे साथ में चले जाते यह सब आपका क्या विचार है वाज सब क्या नाम आपका है नूर आलम नाम है नूर आलम कह विचार है चुनाओ का क्या लग रहा है तो यहां वह लोग चाय की दुकान पर यहां वहां लोग चर्चा तो करते हैं किस करते हैं तो विचार तो यह जात और जो एरिया में जो मेल है नहीं है काम अच्छा है तो उसी का सुपोर्ट करें तो आपके एरिया में किस पार्टी का जोत है उदर तो कॉंग्रेस का है और आपके भाइव साहब अपको कौन सा है और आपको पूरे महाराष्ट में आपको क्या लगता है लोगों के बीच मिली जुली सरकार आएगी उसी एक को बहुमत नहीं मिलने वाले हैं वह वाइसा जिस तरह से पास साल गुजरे है उसी सबसे मिली जुली सरकार आने वाली है क्योंकि लोगों को राजनेतिव में भरोसर ने रहे जो अच्छा काम करेगा उसके उपर ही हो जाने वाले है एरिया में जो अच्छा काम कर रहे है उसको यह वोट मिलने वाला है अच्छा यह लाड़की महना योजना का कोई दिखाई दे रहा है लाड़की महना योजना यह औरतों को पैसा मिल रहा है इसका कोई असर है असर है लेकिन उनको ही देगी ऐसा असर नहीं है जो अभी रूलिंग पाड़ी है उसको ही देगी ऐसा असर नहीं है क्योंकि ये इलेक्शन के टाइम ये इसके बात के आने वाली सरकार थोड़ी करने वाली है इतना लोड थोड़ी लेने वाली है दोर में अगर यही आ गई त तो सरकार उनको कुछ लेना देना नहीं है महिलाओ को उनका काम अच्छा हो ना मंगते हैं वही है उनको चलिए ठीक है आज के सफर में बस इतना ही अगले एपिसोड में मैं किसी दूसरे